हिलो दोस्तो आप देख रहे हैं रोसोई वीभा की दोस्तो आज में अपके लिए लेकर आई हूँ ब्रत इस फेसल बेहद स्वादिष्ट और क्रिस्पी पकोड़े की रेसिपी इस पकोड़े को हमने सिर्फ दो चीजों से बना कर त्यार किया है और इसे बनाना बहुत ही आसा सिर्फ घर के बेसिक समानों से बना कर त्यार कर सकते हैं तो आईए आज क्रिस्पी शुरू करते हैं तो इसके लिए हमने यहां पे छे साथ हरी मिर्च लिया है और साथ ही हाफ इंच अदरक का टुकड़ा तो इन्हें हम इस मिक्सी के जार में डाल देंगे और यहां पे लि लेंगे तो इन्हें फाइन पेश नहीं बनाना है थुद़ा सा दादरा ही रखें बिल्कुल इस तरीके से यह देखिए और इन्हें जाधा गिला भी नहीं करना है बिल्कुल सूखा रखना है तो अब इन्हें हम इस बॉल में ट्राश्फर कर देंगे दूस्तो इस कटा हुआ टमाटर और साथी एड़ करेंगे थोड़े से अद रखे और अब इसमें एड़ करेंगे चार हरी मिर्च तीखा कमे जदा कर सकते हैं और साथी स्वादम सा नमाकट करेंगे और अब इसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा पानी साथी बहुत सारा हराधनिया डंठल के साथ ही डालेंगे डंठल का जो टेश्ट हैना चटनी में बहुत ही बढ़ी आता है और हमारे सिहात के लिए बहुत ही फायदे मंद है तो चलिए अब इने ग्राइन करके एकदम फाइन चटनी त्यार कर लेते हैं तो यह लिजिए यहाँ पे बहुत ही स्वार्दिश्ट और च कर देंगे और अब इसमें एड़ करेंगे कच्चे मुंफली का मसाला जो हमने ग्राइन करके त्यार किया है तो इन्हें हम इसमें डाल देंगे और साथ ही इसमें एड़ करेंगे एक छोटी चमच काले मिर्च का पाउडर आप यहाँ पे काले मिर्च को कुट कर भी इसमें अब साथ ही इसमें स्वाद अनुसार नमक एड़ करेंगे तो मैंने यहाँ पे साधा नमक इसमें इस्तमाल किया है जो हम रोज के खाने में इस्तमाल करते हैं अगर आप ब्रत में नमक खाते हों तो सेंधा नमक का इस्तमाल किजिएगा और साथ ही इसमें एड करेंगे हम वन बाई टू कप सिंघाडे का आटा यहाँ पे मैंने आपको सिंघाडे का आटे का पैकेट दिखा दिया है जो कि फलहारी होता है और ये सिंघाडा पाने में खा सकते हैं तो अब इस आटे को इसमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है तो यहाँ पे सिंघाडे के आटे के जगह आप इसमें कट्टू के आटे भी ले सकते हैं जोगी सिंघाडे के आटे की तरह ही होता है अब सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इ इन्हें एकदम डो के तरह त्यार कर लेना है, बिल्कुल इस तरीके से, यहाँ पे सारी चीजों को 2-3 नड के लिए हाथों से अच्छे से मसल मसल कर त्यार करना है, तभी आपके पकोड़े एकदम परफेक्ट बनेंगे, अब यहाँ पे लेंगे हम थोड़े से रिफार्ण ओ बना लें, बिल्कुल इस तरीके से, और इस पकोड़े का साइज नजदा बड़ा रखना है और नजदा छोटा, बिल्कुल इस तरीके से मीडियम साइज में त्यार कर लेना है, तो चलिए यहाँ पे हमने सारे बना कर त्यार कर लिया है, तो चलते हैं गैस के तरफ और इन् तेल में जितने बोश डल सके उतना डाल देना है और इन्हें 2-3 मिनट के लिए नीचे से अच्छे से से शेख जाने दे उसके बाद सब को पलट लेना है इस तरीके से और इन्हें लगतार चलाती हुए नहीं फ्राइ करना है इन्हें पलटने के बाद ऐसे ही 1-2 मिनट के उसके बाद इन्हें दो से तीन बार उलट प्रट कर इसमें थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक अच्छे सी फ्राई कर लें बिल्कुल इस तरीके से इस पकोड़े को धीमी आज पर धीरे-दीरे फ्राई करेंगे तो ये बिहत गριस्पी और एकडम परफेक्ट पकोड़े बनकर त्यार होंगे तो चलिए सारे पकोड़े फ्राई हो गये हैं और आप देशकते हैं कि पकोड़े में बहुत हीं बड़िया कलर आगय है तो बिल्कुल इसी तरीके से सारे पकोडों को फ्राइ कर लेना है इस पकोडे को एक बार फ्राइ करने में 5-6 मिनट का टाइम लगा है इस पकोडे को मैं तोड़कर दिखाती हूँ ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही स्वाधिश बन के त्यार होता है इसे आप एक बार बना कर दो सी तीन बार खा सकते हैं दोस्तो रेश्पी को ट्राय जरूर किजिएगा और मेरे चनल पे नए हैं तो चनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजिएगा आज की रेश्पी आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा आज की रिस्पी आप सभी को पसंद आती है तो इस वीडियो को अपनी फ्रेंस फेमली में जरूर शेयर किजिएगा मिलते हैं ने रिस्पी के साथ थेंक यू